नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कंचन मिश्रा और आप देख रहे हैं update media 24 into seven. हम आपको दिखाएंगे हर क्षेत्र से जुड़ी सारी अहम खबरें। तो चलिए उससे पहले रुक करते हैं आज के ताज़ा खबरों की तरफ। किसान दिवस के मौके पर कस्बा पनवाड़ी में प्रजापिता ईश्वरी विश्वविद्यालय की ओर से किसान गोष्ठी का आयोजन किया गया। किसान दिवस के मौके पर कस्बा पनवाड़ी के बस स्टैंड पर आज सुबह 10 बजे प्रजापति ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय के द्वारा किसान जागरूकता गोष्ठी का आयोजन किया गया। गोष्ठी में किसानों से अपील की गई है कि वह नश वह है नशा मुक्ति के अभियान में शामिल होकर अपना पैसा, शरीर, समय तीनों बचाएं, नशे से दूर रहें और समाज में अच्छे कार्य करके एक नई शक्ति के साथ पहचान स्थापित करें। नशे से होने वाले नुकसान के विषय में भी विस्तार से स्लोगन और कई चित्रकलाओं के माध्यम से किसानों को समझाया गया। किसानों से अपील की गई है कि वह रासायनिक खाद से दूरी रखकर जैविक खेती को बढ़ावा दें और पौष्टिक आहार का उत्पादन कर प्रगतिशील उज्जवल भविष्य की स्थापना करें। फदना रोड स्थित बगलामुखी शक्तिपीठ के महंत श्री पंच दशनाम जूना अखाड़ा संजय गिरी जी द्वारा लोगों को बताया गया कि हमारे पूर्वज दूध, घी और शुद्ध आहार का इस्तेमाल करते थे, इसलिए वह हमेशा स्वस्थ और विकसित मानसिकता के साथ समाज में आपसी तालमेल के साथ जीवन जीते थे। दीर्घायु को प्राप्त करने में उन्हें कोई कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ता था। वर्तमान समय में मिलावटी खाद्य पदार्थों के साथ लोगों में बड़ी तेजी के साथ बीमारियां बढ़ रही हैं, जिनसे बचने और रोकने के लिए हमें पुनः प्राकृतिक खेती की ओर बढ़कर स्वस्थ पोषक और तत्वों का ग्रहण करके बीमारी को हराना होगा और किसान भाई ज़्यादा से ज़्यादा जैविक खेती का इस्तेमाल करें। प्रजापिता ईश्वरीय विश्वविद्यालय की बहनों में बहन राजेश्वरी, बहन श्वेता, बहन अंगूरी ने पंद्रह किसानों को सम्मानित भी किया। update media के लिए पनवाड़ी से ब्रजेंद्र गुप्ता की रिपोर्ट।